हाँ जी, नाश्ता चाहिए, नाश्ता दे दो, नाश्ता दे दो, नाश्ता दे दो। घर की महिलाएं ये सुन सुन के ना सच में बोर हो जाती है क्योंकि नाश्ता दे दो। तो आज मैं उसी नाश्ते का सोल्यूशन लेके आया हूँ और झट से ये बन भी जाएगा। आज हम medu vada और sambar बनाने वाले हैं, जो अगर आपने मेंदू वड़े के लिए दाल भिगो के रख दी है तो ये आधे घंटे में आपका दोनों चीज़ें तैयार हो जाएंगी, ये मेरी गारंटी है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले बोलूँगा कि वीडियो को अभी से लाइक कर दो, कम से कम 20 लोगों के साथ शेयर करो, 21 को कर देना, शुभ होता है, ठीक है। तो ये है अरहर की दाल, 200 ग्राम अरहर की दाल, कोई भिगोया वगैरह मैंने नहीं है, सिर्फ अच्छी तरह धो के वॉश करके कुकर में डाल दिया, भिगोने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको भिगोना है तो भिगो डालना, ठीक है। पानी मैंने डाला है लगभग 1 लीटर, इसमें हल्दी डाल दीजिएगा और नमक डाल दीजिएगा, और भी कुछ एक्स्ट्रा और कुछ डालने की इसमें ज़रूरत नहीं है। कुकर का ढक्कन लगाइएगा। अब मैंने तो इसमें 3 से 4 सीटियाँ लगवाई हैं, अब डिपेंड करता है दाल पे और पानी पे भी कि कितनी सीटियाँ लगेंगी, बट शॉर्ट में मैं बोल दूँ तो दाल जो है हमारी अच्छी तरह गल जानी चाहिए, जो कि गल चुकी है, ठीक है। हम्म। अब मैंने एक बड़े से पतीले में ट्रांसफ़र कर लिया क्योंकि sambar अच्छी क्वांटिटी में हमारे घर में, मतलब बहुत ठूंसते हैं मेरे घर में। अब मैंने इसमें 2 लीटर पानी ऐड कर दिया है। अब टिपिकल जो सब्जियां पड़ती हैं उसमें है ये ड्रम स्टिक 200 ग्राम, 2 टमाटर हैं, थोड़े से कड़ी लीव्स हैं मतलब 15 से 20, और इसमें कद्दू डालेंगे 200 ग्राम कद्दू आपको क्यूब्स में कट करके इसमें डाल देने हैं। और कोई सब्जियां आप पसंद करते हैं आलू वगैरह तो डाल सकते हैं। 3 चम्मच आपको इसमें धनिया पाउडर, 2 चम्मच आपको इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड करना है और उसके बाद इसमें हींग ऐड करनी है चौथाई चम्मच, इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, ठीक है। अब इसमें sambar मसाला ऐड करेंगे, लगभग 2 बड़े चम्मच मैंने sambar मसाला ऐड कर दिया है, इसे अच्छी तरह मिला लेंगे। अब चाहे आपको खटास ज़्यादा पसंद है तो थोड़ी इमली डाल दीजिएगा इसमें और थोड़ी सी चीनी। मुझे ये दोनों चीज़ें पसंद नहीं है इसलिए मैंने नहीं डाली है। अच्छी तरह पकाना है, बॉईल करना है, सब्जियां अच्छी तरह पक जानी चाहिए, ये शॉर्ट कर लीजिएगा। तब अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। तो तड़का लगाने के लिए कोई ज़्यादा चीज़ें नहीं चाहिए क्योंकि कड़ी पत्ता वगैरह हमने डाला हुआ है। 2 से 3 चम्मच ऑयल लेंगे, राई के दाने डालेंगे एक चौथाई चम्मच, सूखी लाल मिर्च 3 से 4 डालेंगे। सिंपली इसको तड़कने देना है और यही हमारा तड़का बनके तैयार हो चुका है। इसको धीरे-धीरे डालिएगा क्योंकि ये बहुत ज़ोर से उड़ेगी और ढक्कन लगा दीजिएगा ताकि फ्लेवर अंदर तक रह जाए। हमारा sambar बनके तैयार हो चुका है। यकीन मानिए आप रेस्टोरेंट जाना भूल जाएंगे ये sambar खाने के बाद, ठीक है। अब दूसरी चीज़, medu vada कैसे बनाएंगे, तो medu vada के लिए मैं 200 ग्राम मैंने ये उड़द की दाल भिगो के रख दी थी 4 घंटे, वो आपको सिंपली मिक्सर जार में डालना है और कम से कम पानी डाल के, मतलब ये नहीं कि इसका घोल बना देना, हम्म? कम से कम पानी डाल के इसको पीस लेना है। अब पीस तो लिया है बट मेन चीज़ ये फेंटना है, अच्छी तरह आपको फेंटना है, इसमें हवा भरनी है आपको एक ही ड्रेस में फेंटते हुए लगभग 5 मिनट तक फेंटिएगा तभी ये फ्लफी हो जाएगी, इसका कलर भी चेंज हो जाएगा।
उसके बाद इसमें नमक डाल दीजिएगा, चॉप किए हुए कड़ी पत्ते, लगभग दस कड़ी पत्ते और दो चम्मच के जितना चॉप किया हुआ हरा धनिया। और I think इसमें कुछ डालने की ज़रूरत है क्योंकि सारा जो फ्लेवर होता है वो चटनी में होता है और सांभर में होता है। तो ये तैयार हो चुका है, हाथों को डीप कीजिएगा और ये सबसे पुराना तरीका हाथों में लेना है गोला, बीच में उंगली घुसेड़ देनी है और हाथों को उल्टा करके सिंपली मेंदू वड़ा तल लेना है। जब डालेंगे तो थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा रहेगा, बट ये जैसे जैसे ऊपर आएगा ना ये अपनी शेप ले लेगा, don't worry. जैसा कि आप देख सकते हैं एकदम गोल गोल भी रहता है ना तो अच्छा नहीं लगता, स्ट्रीट फूड वाली फीलिंग नहीं आती। तो ये बढ़िया तरीके से हमारा मेंदू वड़ा भी बन के तैयार हो चुका है। देखा, झटपट बन जाएगा। सिर्फ शर्त अगर आप लोग बोलेंगे कि चा, मतलब चार घंटे तो जोड़े ही नहीं जो हमने दाल भी हुए, तो ये अगर आप कर लें तो मतलब जय जय है, मतलब आप तहलका मचा सकते हैं। तो इसको सर्व कर लीजिएगा हमारे सांभर और मेदू वड़ा के साथ, साथ में नारियल की चटनी के साथ। इसकी रेसिपी अपलोड है मेरे चैनल पे, आप देख सकते हैं। कल फिर मिलूंगा, एक और रेसिपी ठुसवाऊंगा आप लोग को, और प्लीज़ कम से कम इक्कीस लोगों के साथ शेयर कर दीजिए। Thank you so much for watching. कल फिर मिलता हूँ, बाय बाय, टेक केयर।